हमारे साथ मौजूद है राज्यसभा सांसद संजय सिंह। सर, बारह निलंबित सांसदों ने तय किया है कि वो वेंकैया नायडू को एक पत्र लिखेंगे अपनी निलंबन वापस के लिए।
नहीं, आज ये मांग हम सारे लोगों ने मिलकर उठाई कि जो निलंबन किया गया है वो नियमों के विपरीत किया गया है, गैर संवैधानिक तरीके से और संसदीय परंपराओं को कुचल कर किया गया है। पिछले सत्र में अगर कोई किसी सांसद के व्यवहार से सभापति महोदय असहमत थे तो उनको उस समय नेम करना चाहिए था, ये नियम में लिखा हुआ है, उनको नेम नहीं किया गया। और अचानक इस सत्र में पिछले सत्र के किसी आचरण पर कार्रवाई करना, आ, उसको मुद्दा बनाना, मैं समझता हूं कि ये कहीं ना कहीं एक आ, संसदीय लोकतंत्र को गला घोटने की कार्रवाई है और आ, संसद में किसानों के, नौजवानों के आ, मुद्दे ना उठ पाएँ, इसकी एक कोशिश है।
आपको लगता है कि जिस तरह से कड़ा रुख अपनाया है सभापति ने, उन्होंने कहा है कि जब तक माफ़ी नहीं मांगेंगे तब तक निलंबन वापस नहीं होगा।
नहीं, माफ़ी तो इस सरकार को मांगनी चाहिए। आप ऐसे काले कानून लेके आएंगे जो करोड़ों किसानों के हितों के खिलाफ होगा, उसका हम विरोध करेंगे, फिर आप हमें मार्शल से घसीट के बाहर करेंगे, फिर आप हमको निलंबित करेंगे और फिर हम ही से कहेंगे कि माफ़ी मांगो। जिस मंत्री की गाड़ी से चार किसान और एक पत्रकार कुचल के मार दिए गए और वो मंत्री आज भी सरकार में बैठा हुआ है, तो माफ़ी तो इस सरकार को मांगनी चाहिए जिनके मंत्रियों ने किसानों को खालिस्तानी, पाकिस्तानी, देशद्रोही और मवाली पता नहीं किन किन शब्दों से नवाजा। साढ़े सात सौ किसानों की शहादत के लिए माफी मांगनी चाहिए इस सरकार को। हमारे माफी मांगने का कहां सवाल उठता है? हमने तो वही काम किया जो इस देश के किसानों के भले के लिए था। संसद बनी किस लिए है? हम वहां कोई चाय पीने थोड़ी जाते हैं, हम वहां किसानों के हक के लिए लड़ने जाते हैं, नौजवानों के हक के लिए लड़ने जाते हैं। आप टीईटी परीक्षा, आप सोचिए बीस लाख छात्रों का टीईटी परीक्षा आपने पेपर लीक हो गया, क्यों? क्योंकि आदित्यनाथ जी जिन्ना का पेपर हल करने में लगे हुए हैं, छात्रों का पेपर लीक हो रहा है।
आप राज्यसभा में टीईटी के जो परीक्षा लीक हुआ है उसको चर्चा के लिए उठाने की बात कर रहे थे।
हाँ, हमने उसका नोटिस दिया था, लेकिन अब जैसा कि आज जो, जो कुछ भी हुआ घटनाक्रम वो आप लोगों के सामने है कि बाइकआउट करके हम लोगों को वापस आना पड़ा। फिर
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरामैन डीके के साथ पुष्कल, भारत समाचार, दिल्ली।